जिस शक्स को आप सुन रहे थे वो बिहार के रौतास में रहने वाला एक पीडित पिता है जिस पर उसके सगे बेटे ने चाकु गोद कर हमला कर दिया पिता और बेटे के रिष्टे तार-तार महज एक आलू के लिए हुए दरसल कहानी तब शुरू ही जब बेटा बाजार से एक सड़ा हुआ आलू खरीद कर लाया इसी पर पिता आंग बबुला हो गए और उसे लापरवा बताने लगे इसके बाद पिता की बात का बुरा मानकर बेटा एक खौफना कदम उठा लेता है जो अब सुर्खियों में बना हुआ है पचीज साल का चंदवन्स्री बाजार में आलू लाने के लिए गया और वो जब गर पहुंचा तो देखा कि बजार से सड़ा हुआ आलू ले आया है यह देख पिता नाराज हो गए और बेटे को फटकार लगाने लगे उसके बाद बेटे ने न आव देखा न ताव और सबजी काटने वाले चाको से पिता पर हमला कर दिया जिसके बाद आनद फानन में गाहिल पिता को नजदी की अस्पिताल में भरती कराएगा अब बोले ना सारा हुए आदू लाया था बोले कि अवे सारा काहे ले रेस्टारल लादू कर दिये मिज़ा लेनिया जिसके अपना अफिस बलता है बोले में आप चुड़ी दे रे चला जे लब तो कहां पे चाकुम आ रहा है थोड़ी चला जिया कर रास्टा भी के रहा था बोले शड़ा लादू कहला रहा है रसलाही पचुला ना जिया चाहिए पिन चाज़े सर बैट के खा रहा है बला देवा थे हम लोग कमा कमा चिला रहे हैं कर लकाजे दे चोड़ी सर कर दिया पैर चिराया सर महंजर बुच गया अधेश मुतिया घरे सर हमको महर्बानी के सब्सक्रते जेल मिचे पड़ा जिया इलर पूरी के लसर के मुँँ पिता अधेश मुदिया तोड़ी है इसल सब माने रहे हैं उसको इसल कोई टाम पर देगा अधिक्स नहीं है पुलिस अधेश मुद्वा कभी कम्पलेन किये हैं आप लोग अधेश मुद्वा थे हमारे हाथ चिकार देहाथ है इसमों सब्सक्रता बात दोग देगे गनीमत रही की जानलेवा हमले के बाद भी पिता अब रिकवर कर रहे हैं बहराल पिता ने बताया कि उसका बेटा पिछले कहीं सालों से घर पर रही है वो कमाता नहीं है जब उसे बाजार में सबजी लाने के लिए बेजा तो वो सड़ा हुआ आलो उठा कर ले आया इसी दोरा जब मैंने बेटे को डाटा तो उसने मुझ पर चाकू से हमला कर दिया बहराल वारदात की सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस अभी मामले की जानबिन कर रही है बीरो रिपोर्ट ग्राइम तक कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ख़ीजा है